शांति। इस शरीर का नाम डॉक्टर सुमेधा वर्मा है और मैं ज्ञान में जो ब्रह्मा बाबा का, प्रजापिता ब्रह्मा बाबा का ज्ञान, brahmakumaris का ज्ञान में पिछले पाँच साल से हूँ। बीज तो मेरा आठवीं कक्षा में जब थी तब से पड़ गया था। एक बार ऐसा अनुभव हुआ कि आ, मेरे पिताजी को ब्रह्म कुमारी सेंटर में कुछ बुलाया उनको कि आप अपना बताइए कैसे आपका अनुभव रहा है, और उस ज्ञान के माध्यम से उन्होंने अपना ब्रह्म कुमारी के साथ जुड़ने के लिए हमें बच्चों को भी साथ ले गए। तो आठवीं कक्षा में जब मैं गई, उस सेंटर हमारे घर के पास पठानकोट में ही था, और माता-पिता के साथ बैठकर हमने सीखा क्या होता है मेडिटेशन। तो उस टाइम से अब तक जब असली में पता चला कि भगवान क्या चीज़ है और हम कैसे अपने आप को और अच्छे से जान सकते हैं, उससे मुझे एक अपने अंदर जो चल रहा है, जिस तरह हम जीते हैं, क्या हमारा पर्पस है, मकसद क्या है लाइफ का, और हमारा जो भी कर्तव्य है हम निभा तो रहे हैं, पर क्या उस भगवान परमपिता परमात्मा जो शिव बाबा हमारे, हम उनको अपने कई संबंधों से उनको अपने आप को जोड़ते हैं और कई जगहों पे देखते हैं। ज्ञान में आने से पहले हमें नहीं मालूम था कि हमारे भगवान के साथ क्या संबंध है। कई जगहों पे हम उसका अनुभव करने के लिए मंदिरों में जाकर, सत्संग में बैठकर, गुरुओं से मिलकर, आशीर्वाद लेकर देखा, बट वो जो असल में जिस चीज़ को ढूंढ रहे थे वो नहीं मिला। 2017 में कुछ ऐसा हुआ कि मुझे छः महीने के लिए ब्रेक मिला अपने प्रोफेशन से, और बच्चों को भी, आ, मेरे दो बच्चे हैं और युगल हैं जो वो भी डॉक्टर हैं, और बीच में थोड़ा छः महीने का अवकाश जब मिला तो मुझे चलते चलते मैं आपको बताऊंगी ज्ञान में मैं कैसे आई। 2017 में जब छः महीने का ब्रेक था, उस समय आ, हमें Shivani बहन को सुनने का बहुत अच्छा लगने लगा। टीवी पे हम peaceofmind channel में देखने लगे, उनको सुनने लगे और लगा कि शायद भगवान हमें हमसे बात करना चाहता है और मेरे सारे जितने भी क्वेश्चंस हैं इस लाइफ के जो हमें आ, अभी तक नहीं जिनका जवाब मिला, शायद इनके थ्रू मिल सके।
हुआ ये कि हम गुड़गांव में थे उस टाइम शादी के बाद, और हमें Shivani बहन का सेंटर का मालूम था कि हमारे घर के पास में ही उनका सेंटर भी है, जो टीवी में हमें देखने को मिला। तो हमें एक दिन चलते चलते हम लोग कलयुग के पूरे मिड में थे, क्योंकि वो ऐसा फास्ट सिटी है जहां आपको कलयुग की हर एक प्रकार की जो है प्रेजेंटेशन सब मिल जाता है आपको कि क्या है कलयुग। बट उसमें भी अगर आपको भगवान के साथ ऊपर निश्चय हो कि मुझे आज भगवान चाहिए, मुझे उसके आ, क्योंकि शुरू से ही हम बहुत आज्ञाकारी रहे हैं और ज्ञान में ही हमेशा एक हमारा स्पेशल इंटरेस्ट रहा है। तो और हमारे माता-पिता भी शुरू से ही बड़े बहुत रिलीजियस रहे हैं। तो इस तरह हम लोग जब ऐसे ही हम लोग जा रहे थे, मेरा पूरा परिवार साथ था, तो हम Shivani बहन और उनकी माता जी मिली। तो हमने उनसे पूछा, हम एकदम अट्रैक्ट हुए उनकी वाइट ड्रेस से। <laughs> तब तो हमें नहीं मालूम था कि वो कौन है। तो धीरे धीरे जब उनसे बात हुई तो मालूम चला कि यहाँ पास में सेंटर है, और उन्होंने बड़े प्यार से पूछा कि अगर आप आ सकते हो सेंटर, तो हमने कहा हाँ हम कल आ जाएंगे, हमारे वैसे भी छः महीने ऐसे ही निकालने हैं, कुछ ज़्यादा काम नहीं है, तो हम आ सकते हैं। तो अगले दिन हम लोग, खाली मुझे ही जाने का, वैसे छः लोग थे जिन्होंने सात पाँच दिन का सात दिन का कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन करवाई थी, बट उसमें से मेरा ही नंबर जो था वो आगे चलता रहा। बाकी तीन चार लोगों ने जो उन्होंने कोर्स भी किया, प्रश्न भी पूछे, और हमारी जो राजयोग दीदी जी कोर्स करवा रही थी, उनका नाम है ममता दीदी जी, उनसे काफ़ी शिव बाबा के बारे, ब्रह्मा बाबा के बारे जो पता चलता रहा। धीरे धीरे हमारा इंटरेस्ट और बढ़ने लग गया इस तरफ। तो छः महीने लगातार हमने योग और मुरली सुनी। उसके बाद इक्कीस दिन का उन्होंने कहा आप आते रहो, और हम आ जाते रहे। और बीच में ऐसा हुआ क्योंकि कलयुगी दुनिया में रहकर थोड़ा सा लग रहा था कि ये कोई ऐसी दिशा तो नहीं, क्योंकि माता पिता और वो सब ने किसी ने कुछ नहीं कहा, बट अंदर से निश्चय पक्का करने के लिए जब प्रश्न आया तो मेरे बाबा ने अगले दिन मुरली में कह दिया कि निश्चय बुद्धि विजयंती। तो हमें लगा कि अगर विजय होना है तो निश्चय तो पक्का ज़रूरी है इस ज्ञान में। और शाम को जब वापस हमारे वहाँ पे सुबह मुरली होती थी सात से आठ, और शाम को भी हम लोग बैठते थे साढ़े छः से साढ़े सात अभ्यास करते थे नुमा शाम का।
तो शाम को जब मैं वापस जा रही थी तो मुझे लगा अगर बाबा मेरा आप पे निश्चय है तो आप मुझे इसका, जैसे होता है ना कई बार अनुभव करवाइए, मुझे बताइए कि आप, मैं नहीं मानती कि मैं सही रास्ते में हूँ या गलत रास्ते में हूँ, तो मुझे आप बताइए कि मैं, मेरे अंदर क्या चल रहा है। तो वापस आते आते उसी रास्ते से जब सेंटर से घर जा रहे थे तो कहीं मेरा ऐसे ही पैर एक हल्का सा मुड़ गया, तो उसके थोड़ा सा मोच आया। और उसी दिन मुरली में भी आया कि जो भी हो रहा है ड्रामा में वो कल्याणकारी है। तो मुझे भी लगा ये भी कल्याणकारी है। हुआ ये कि मैं स्थिरता वाली डायरेक्शन में चलने लग गई। व्यर्थ के सारे जो मैं और एक्स्ट्रा काम सोचती थी, करती थी, वो ख़त्म होने लग गए और मेरा मन और एकाग्रता की तरफ चलता रहा। और ज्ञान में हमें और दीदियों ने कई बातें और समझाई, स्वमान कैसे रखते हैं और इस ज्ञान का मतलब क्या है, सबसे बड़ा फोर्स पवित्रता है, वो क्या चीज़ है, हम सफ़ेद कपड़े क्यों पहनते हैं। इतनी बातों से मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि हम पुराने ही कोई ब्रह्मा बाबा के बच्चे हैं, कुछ ब्राह्मण हैं, और आज हमको वो प्रश्नों के सारे उत्तर पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही, क्योंकि जवाब हमें पहले ही मिल जाता था मुरली में अगले नेक्स्ट डे। और वो जब अनुभव होता है ना, तो वो तभी आपको सब प्रश्नों का किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, छः महीने हो गए, उसके बाद हमारी ट्रांसफ़र हो गई और हमें हैदराबाद जाना पड़ा, जहाँ शांति सरोवर आ, का सेंटर है। पूरे भारत में वो माउंट आबू के जैसा एक और सेंटर, बड़ा सेंटर। वहाँ पे दीदी जी मिले, बड़ी दीदी कुलदीप दीदी जी से बात हुई। उन्होंने कहा अच्छा आप कहाँ से आए हो? उन्होंने कहा हाँ तो हाँ पंजाब के हम रहने वाले हैं। तो उन्होंने भी कहा हम भी पंजाब के हैं। तो मुझे इतनी हैरानी हुई कि इतनी बड़ी सेंटर की डायरेक्टर हमसे इतने विनम्र भाव से बात कर रही हैं और इतना बड़ा ज्ञान है उनके अंदर। और हम हमें लगा कि भगवान इतने निर्माणकारी हैं और इतना मतलब उनके अंदर बड़ा दिल है। तो मेरा हर दिन नया अनुभव होता रहा और दिल बिल्कुल साफ जैसे पवित्र शुरू होने लग गया। जो अंदर के विकार थे, जैसे जैसे हम बढ़ते गए ज्ञान में, हमारे चार सब्जेक्ट्स होते हैं, योग, ज्ञान, धारणा और सेवा। तो इन सब्जेक्ट्स में जैसे जैसे बढ़ते गए हम, हमारे अंदर चेंजेस आने लग गए, परिवर्तन आने लगे, सोचने का ढंग, तरीका जो था रहन सहन का, वो भी बदलने लग गया। ब्राह्मण हम शुरू से ही थे, पर असली ब्राह्मण का जो अर्थ है वो हमने brahmakumaris इसमें आकर ही सीखा, जाना।
और ये हमारा छोटा सा अनुभव एज अ पर्सन था और प्रोफेशनली इसका मुझे अलग से अनुभव हुआ। पहले हम लोग क्या सोचते हैं कि हम, हमारे को सब कुछ आता है, हमारा ज्ञान अच्छा है, हमारा, है ना, पढ़ाई का उसका थोड़ा अहंकार भी आ जाता है कि हमें बहुत सब कुछ आता है। बट जब ज्ञान में आए उसके बाद लगा कि नहीं, अगर हमारे भगवान जो हैं हमें बच्चा मान के हमारे साथ चलते हैं, हमें, हम एक कदम चलते हैं तो हज़ार कदम लेकर तैयार हमारे भगवान हमारे सहयोगी हैं, तो इतनी हिम्मत आ जाती है और इतना निर्माणकारी हो जाते हैं कि जो अहंकार है वो भी नहीं रहता। और पता चलता है कि हमें जो ये पोस्ट मिली है या जिस कार्य में हम हैं, मैं एज अ डायबिटोलॉजिस्ट वैसे तो प्रोफेशनली डॉक्टर मैं सतारह साल से हूँ और पिछले पाँच और दो साल, सात साल कंप्लीट हो गए हैं मेरे एज अ डायबिटोलॉजिस्ट। और प्यूबर्टी जो यंग वुमेन हैं उनमें भी जो हार्मोनल चेंजेस हैं उनके ऊपर भी स्टडीज़ में मेरा डीएनबी कोर्स चल रहा है और वो ज्ञान के आने के बाद शुरू हुआ। जो असली मकसद था, पर्पस था मेरा, मुझे क्लियर हुआ ज्ञान में आने के बाद। तो मैं ये सब अपनी बड़ी दीदियों की बहुत बहुत थैंकफुल हूँ, ग्रेटफुल हूँ और सोचती हूँ कि इतना बड़ों का आशीर्वाद है मैं कि हमें आज मालूम चला कि असली जो पर्पस ऑफ लाइफ है वो क्या है। और आगे भी जो यूथ है हमारे, जो आने वाली पीढ़ी है, उसको इस ज्ञान से वंचित नहीं होने देना है, ये मेरा अब कर्तव्य है। कैसे हमें अपने कल्चर को आदि देव सन, देवी देव सनातन देवी देवता धर्म में क्या क्या हमारे बेनिफिट्स हैं, हमें हम मनुष्यों से कैसे अपने आप को परिवर्तित करते हैं, सतो प्रधानता की तरफ चलते हैं, इससे हमें क्या बेनिफिट होगा। तो ये सब मैं विश्वास से कहती हूँ कि brahmakumaris में जो हमें ज्ञान परमा पिता से मिलता है वो हम सभी को एक बार ज़रूर देखना चाहिए। इस सेंटर में रोज़ आकर और अपने अनुभव शेयर करने से हमें अपना ही परिवर्तन होते देखने को मिलता है और इससे बढ़कर ज्ञान जो है और कहीं नहीं है। मैं धन्यवाद करती हूँ और आभारी हूँ इस देश का, इस ब्रह्म कुमारी संस्था का और अपने इस मनुष्य जीवन का कि इस टाइम मुझे इस अपॉर्चुनिटी का भी मैं धन्यवाद करती हूँ कि मुझे मिली है, जब मैं अपने ही भारत के यंग यूथ को बता सकूँ कि brahmakumaris जो आप मान्यताएं जो सुनते हैं वो उससे बिल्कुल हटकर है और हमें ज़रूर इसको एक बार ज्ञान में आकर देखना चाहिए। थैंक यू, धन्यवाद। ओम शांति।